तो है गाइस वेलकॉम टू डेली मार्केट अनालीसिस वीडियो चलिए निफ्टी और बैंक निफ्टी को देख लेते हैं उसके बाद बेस स्टोक जिनको कल हम इंट्रीकेंडर ट्रेट कर सकते हैं और सारे ट्रेट का लोजिक चलिए स्टार्ट करते हैं आज देखों मेजर उसके उपर ही आज की closing है तो इसका मतलब एक overall देखेंगे तो एक positive ही रहा है as a bank nifty ठीक है लेकिन अगर निफ्टी की बात करूंगा निफ्टी definitely negative रहा है लेकिन इसके अंदर हमको bank nifty ज्यादा positive लग रहा है क्योंकि इसमें जो है price action अच्छा बन रहा है क्योंकि देखो काफी अच्छा फोल आया price में फिर एक bounce किया bounce करने के बाद price ने एक निचे आई price फिर अगेन उपर के level के आसपा सी time spend कर रहा है मैंने आपको आज से कुछ दिनों पहले जब यह green candle बनी थी ना तब भी मैंने आपको बताया था जब यह green candle बनी थी तब भी मैंने आपको बताया थ कि जब price किसी important level के आसपास time spend करते है जैसे अभी उपर में एक resistance level है तो इसके आसपास price time spend कर रही है तो इसका मतलब chances are very high कि वो उसको break कर दे ठीक है तो यहाँ पर important level कौन सा है वो level है यहाँ पर 34800 का level ठीक है 34800 का level काफी time से resistance बनाओ और इसके उपर price अभी तक नहीं जा पा करेंगे और time spend करने के बाद breakout करती डेफिनेटल वह एक sustainable breakout होता है अगर immediately कोई बड़ी green candle के साथ breakout होता है तो उसको हम sustainable उस पर बिलीव नहीं कर सकते है लेकिन time spend हो चुका है तीन से चार दिन अगर अगर आब 34800 का level break करती है price यानि कि price देख सकते है एक fall हुआ उसके बाद य क्योंकि price जो है उपर की तरफ ही time spend कर रहे अब यहां पर देखो कि price एक train line के उपर support ले रही ठीक है तो कल अगर price इस train line को break करती है तो हम short के लिए भी plan कर सकते है next day अगर price sideways open उसके लिए condition यह कि price sideways open होने चाहिए इस range के बीच में कहीं पर भी open हो ठीक है यहां से अगर मैं बात करो 34,400 से लगा कर 34,200 नहीं 300 ठीक है 100 points के बीच में कहीं पर भी open हो price 400 से 300 के बीच में और उसके बाद पहली 15 minutes की एक rate candle बन जाती है और इस level को 300 के level को cross करती ही price हम इसको short के लिए plan कर सकते हैं अगर price 300 का level cross करेगी immediately हम इसको short के लिए plan कर सकते हैं उससे पहले आपको short के प्लान नहीं करना है देख सकते हो overall अगर देखे हैं तो एक positive scenario रहा क्योंकि आज हो सकते price gap up opening हुई उसके बाद एक negative sign second half में देखने को मिला यहां पर देख सकते हैं एक gap up opening होने के बाद जो हो यहां पर देख सकते हो continuously fall हमको उसके बाद second half के बाद देखने को मिला है ठीक है positive ही हम यह कहूंगा इसको क्योंकि कल के price action के से compare करें तो उपर की तरफ ही move कर रहा है ठीक है तो यहां पर एक दो दिन और वेट करके अगर इसको break कर देती price तो confirmation हो जाएगे upper side breakout हो जाएगा उसके बाद हम long position बना सकते इसके अंदर ठीक है और कल के बात करूं तो अगर कल price 300 300 के level को cross करते हम इसको short के लिए plan कर सकते immediately sideways ओपन हो ची 300 से 400 के बीच में कहीं पर भी open हो और 300 का level cross करती आज का जो day low है इसको cross करते हम short के लिए plan करेंगे नीचे में जो target level की बात करूं तो यह major resistance होगा 34180 के आसपास ठीक है यह level cross होता है तो उसके बाद जो next support level है इसका वो इसका day low है यानि कि 34100 के आसपास ठीक है यह दो major target level होंगे अगर यह दोनों 34100 का level कल cross हो जाता है तो उसके बाद हमको एक sharp selling देखने को मिल सकती बड़ी गिरावट हमको इसमें देखने को मिल सकती बाय के लिए बात करूं तो price अगर sideways open होती तो आपको immediately buy नहीं करना है क्यों अगर बाय के लिए प्लान करेंगे टार्गेट होना चाहिए आपका 4600 4600 680 या फिस 700 काशपर हमारा target हो सकता है ठीक है यह दो target level important level में mark कर चुका हूं ठीक है और उसके बाद major resistance level आपको पता है यह 4800 का level जो कि काफी ताइम से बना हुआ है नीचे में दो target में बढ़ा चु चलिए अभी निफ्टी को देख लेते हैं निफ्टी देखोगे ऐसे compared to bank nifty bank nifty थोड़ा positive होता लेकि निफ्टी आज completely negative ही था मैंने आपको कल जो levels दिये थे सारे level as it is थे यहाँ पर देख सकते हो कल मैंने एक level दिया था 16230 का level ठीक है इसके उपर resistance था and almost price 16200 के आसपास open ओ प्राइस से और नीचे में देख सकते हो जो 15 मिन का low break हुआ उसके बाद continuously gir out 2 candle तक देखने को मिली लेकिन जो support level था जो कि मैंने कल आपको बताया था 16140 का level ठीक है उसके उपर काफी जदा price time spent किया and उसके बाद एक बड़ी rate candle यहाँ पर देखने को मिली और इस level के आसपस आ 16140 का level में आपको दिया था और उसके नीचे price closing दिये चुकी थी ठीक बड़ी rate candle के साथ तो यहाँ पर आपने put buy किया होगा definitely आपका काफी इचा पेसा इसमें बनाओगा ठीक है और नीचे में जो target level में ने बताया था यहाँ पर 16,000 के आसपा 16,000 के आसपा 16,000 के आसपा 16,000 क closing दिये ज्यादा उपन नीचे नहीं हो ठीक है उसी के आसपा जो मिने आप support level बताया था उसी के आसपा closing दिये ठीक है तो कल के लिए plan हो सकता अगर price sideways open होती तब भी हम short के लिए plan नहीं करना अगर price sideways open होती हम short के लिए plan करेंगे sell करेंगे और इस तो आपका यहाँ पर जो support क की तरह काम करने वाला एक पंदरा 900 का लेवल ठीक है 16,000 का लेवल क्रोस करते ही आपका target होगा पंदरा 900 क्यास पास ठीक है तो बाकी पुराने लेवल जो कि मैंने कल परसो जो दिये थे वो लेवल वैसे के वैसे ही आप चाहो इसकिन के ओपर देख सकते हो ठीक है चली अब कुछ stocks देख लेते हैं जिनको कल हम इंट्राडेक अंडर ट्रेट कर सकते हैं और साही ट्रेट का लोजिक है ठीक है चली पहला stock की में बात करूं तो य अगर इसका pattern देखोंगे तो यहां पर देख सकते हो प्राइस थोड़ा सा पोजिटीव चल रहा निचे से एक शांदार तेजी होई प्राइस ने थोड़ा सा री ट्रेस किया उसके बाद अगेन इसी तेजी को continue करते हो प्राइस जा रही ठीक है एंड यहां से प्राइस जो टार्गेट होना ची 220 के आसपक मेक्सिमुम इतना टार्गेट रखेंगे इससे बड़ा टार्गेट नहीं रखेंगे बीच में अगर ओल भी रजिस्टेंस की बात करूं तो उसके लिए चोटे टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूं यहां पर स्टोप लोस की बात करू पंद्रा मिन्ट में आपको कुछ भी नहीं करना पंद्रा मिन्ट की केंडल की क्लोजिंग के बाद देखना है अगर डे हाई को कर दिया इसने तो उसके बाद बाइक लिए प्लान कर सकते है इस्टोप लोस आपका होना चीए जनरली 250 के आसपस्टी की आपका स्टोप लोस इसमें आज देखने को मिली पिछले तीन दिनों से देखो का इसमें बड़ी बड़ी रेट केंडल बन रही और आज की एक शांदर नीचे में काफी ची गिरावट होई फिर से एक शांदर रिकावरी हो एक डोजी के साथ क्लोजिंग दी इंपोर्टेंट लेवल के आसपस कर ज iç कर दिखा लेतीो था एक इस तरीके से इसको प्लान करना ठीकर कर अधिक है आपका स्टोउप लोस्ट कींड में खर्टेंड के चॉघ एक कि 113.50 का लेवल को रोस करते हम इसको बाइक के लिए प्लान कर सकते हैं साइडवेस प्राइज ओपन होने चाहिए इसी जोन के बीच में कहीं पर भी ओपन होने चाहिए ठीक है और इसके बाद टार्गेट लेवल के बात को तो दो टार्गेट हो गए 155.50 के आसपास दूसरा पर देखें तो एक चैनल पर प्राइस टेट करीमें थोड़ा सा आपको एकस्प्लेइन कर लेता हूं इसको डिलिट करके फिर आपको वापीस से समझाता हूं ठीक है तो यहां पर अगर आप देखो कि इसके अंदर क्या चल रहा है प्राइस एक चैनल के बीच में चल रही 50 पर देखो कि तो प्राइस कंटिनुसली उपर की तरफ मुग करती जा रही है एंड प्राइस अभी टॉप लेवल के आसपास देखो काफी जादा टाइम स्पेंट कर चुकि यहां पर जो हाई था यहां पर था उसके लोग के आसपास जो सपोर्ट लेवल तो इसके आसपास के बीच में ठीक है तो अगर यह लेवल ब्रेक होता है 2600 का लेवल क्रोस करते हैं इसको शौट के लिए प्लान कर सकते हैं स्टोप लॉस आपका होना चाहिए यहां पर 20-20-20-25 रूपे के आसपास यह फिर 20 रूपे के आसपास आपका स्टोप लॉस होना चाहिए तो लेवल क्रोस होता है तो 30-40 रुपए आपका प्रोफित हो जाएगा 1-2 हमारा यहां पर almost 1-2 1.5 या 1-2 तक का हम ट्राइ करेंगे ठीक है लेकिन प्राइज अगर इसी के ओपर 15 मिंट के अंदर इसको करेंगे लेकिन एक बार इक स्विंको ब्रेक होने दिजिएगा ठीक पहले एक बर इसके चीचर प्रेंचर आयो फिर ऊपर जाये तब हम इसको अगर माहन लेतें कि टाउंसाइड मार्क ब्रकाइट तो डाउंसाइड ब्रेक आउट हो सकता है तो 908 या 907 का सब्सक्राइब कर सकते हैं नोसोट ब्रस आप होना चैह इसमें टार्गेट रहेगा 1.2 और सेम चीज अगर 913.14 का लेवल क्रोस करता है प्राइस साइडवेस अगर बुलिश मोमेंटम देती तो मार्केट पॉजिटिव रहे था तो हम इसको बाई के लिए भी प्लान कर सकते हैं उसमें आपके जो टार्गेट लेवल होने वाले 908 आ प्लान कर सकते हो ठीक है चली स्टोप लोस टार्गेट दोनों चली आई होब की पूरे इस्टोप को समझ में आयों एक लास्ट इस्टोप में आपको और देख लेता हूं पीबी फिंटेक ठीक है यह आपको कल से परसुम में आपको ट्रेड दिया था काफी चार पेसा इसक अबर में उसके बाद हमको एंड अप देखने को मिला फिलाल आप देखोगे प्राइस तो प्राइस एक अपने इस्ट्रोंग एक ट्रेंड लाइन के ऊपर देखोगे इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लेते हुई नजर आ रही तो अगर इस को अटा देता हूं तो गेडिक सेट अगर आप देखोगे इस सपोर्ट लेवट को ब्रेक करती है यहां पर देखसकते ऐनकेजस पोल्जिसन सपोर्ट लेवसर के ति अगर अगर अबर चेमागर की सेश सव्प करेंगी तक यहां अबर सबस्प्रा न तो यहां तक बावन के आसपास आपका फस्ट टारगेट हो सकता है यह लेवल क्रोस होता है फिर हमको एक फ्री फॉल देखने को मिल सकता है प्राइज जो है नीचे में तीस तक भी आचा सो तीस तक भी आ सकती है अगर चाहे तो आ सकती है लेकिन हम इतना अग्रेसिविल प्ल